नमस्कार दोस्तों, साहित्यिक कहानियों के इस चैनल Kahaniyaan Zindagi Ki पर मैं शैली नारायण आप सभी साहित्य प्रेमियों का तहे दिल से स्वागत करती हूँ। और आज आप सबके सामने लेकर उपस्थित हूँ अपने बिंदास कथानक और रहस्यमयी कहानियों के लिए विश्व प्रसिद्ध बंगला साहित्यकार श्री सत्यजित राय जी द्वारा रचित एक रोमांचक और रहस्यमय कहानी खगम को लेकर। आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह आप सभी से रिक्वेस्ट है कि अगर चैनल पर पहली बार आए हैं या अब तक नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। आइए कहानी को सुनते हैं। हम पेट्रोमैक्स की रोशनी में बैठकर डिनर ले रहे थे। कुल मिलाकर अभी अंडे को दांत से काटा ही होगा कि चौकीदार लक्ष्मण सिंह ने आकर पूछा, आप लोग इमली बाबा के दर्शन नहीं करेंगे? लाचार होकर उससे कहना पड़ा कि इमली बाबा का नाम हमारे लिए बिल्कुल नया है, इसलिए दर्शन करने का प्रश्न खड़ा ही नहीं होता। लक्ष्मण ने कहा कि जंगल विभाग की जो जीप हम लोगों के लिए नियुक्त की गई है, उसके ड्राइवर को कहने से ही वह हमें बाबा के डेरे पर ले जाएगा। जंगल के भीतर ही उनकी कुटिया है। वहाँ का परिवेश बड़ा ही मनोरम है और वे एक पहुँचे हुए साधु हैं। भारतवर्ष के नाना स्थानों से लोग आकर उनके दर्शन कर जाते हैं। इत्यादि इत्यादि। जिस बात को सुनकर सबसे अधिक आश्चर्य हुआ, वह यह कि बाबा के पास एक पालतू नाग है और वह बाबा की कुटिया के समीप ही एक गड्ढे में रहता है। हर रोज शाम के वक्त गड्ढे से निकलकर वह बाबा के पास आता है और बकरी का दूध पीता है। सब कुछ सुनने के बाद धुरजटी बाबू ने अपना मंतव्य प्रकट किया कि इस देश में दिन दिन बाजीगरी का बोलबाला हो रहा है। खासकर पाखंडी साधु सन्यासियों की संख्या बेहिसाब बढ़ती जा रही है। पाश्चात्य देशों में विज्ञान का प्रभाव जितना बढ़ता जा रहा है, हमारा देश उतना ही कुसंस्कारों के अंधेरे की ओर बढ़ता जा रहा है। होपलेस मामला है साहब, सोचते ही दिमाग गर्मा जाता है। यह कहकर धुरजटी बाबू ने कांटा चम्मच नीचे रख दिया और बगल से फ्लाई फ्लैप यानी मक्खी मारने वाली छड़ी उठाकर उसे मेज पर पटक दिया और एक मच्छर का खून कर डाला।
धूर्जटी बाबू की उम्र 45 से 50 के बीच होगी। नाटा कद, दुबला, गोरा, चमकता हुआ चेहरा, पीली पीली आँखें। भरतपुर आने पर ही उनसे जान पहचान हुई है। मैं आगरे से आया हूँ और मुझे मंझले भैया के पास जयपुर जाना है। वहाँ मैं दो सप्ताह की छुट्टी बिताने जा रहा हूँ। यहाँ आने पर जब डाक बंगला या टूरिस्ट लॉज में जगह ना मिली तो अंत में काफ़ी खर्च करने के बाद शहर के फॉरेस्ट रेस्ट हाउस में जगह मिली। इसमें पछतावे की कोई बात नहीं है, क्योंकि जंगल से घिरे रेस्ट हाउस में रहने से रोमांचकारी आराम महसूस होता है। धुरजटी बाबू मुझसे एक दिन पहले आए हैं। वह क्यों आए हैं, यह बात अभी तक खोलकर नहीं बताई है। हालाँकि सैर सपाटे के अलावा कोई दूसरा कारण होना ज़रूरी नहीं है। हम दोनों एक ही जीप से सैर सपाटे करते हैं। कल हम यहाँ से 22 मील दूर दीग नामक एक स्थान के किले और प्रासाद देखने गए थे। आज सुबह भरतपुर का किला भी देख लिया है। तीसरे पहर केवला देव की झील के पक्षियों का आवास स्थान देखने गया था। वह एक बहुत ही दिलचस्प जगह है। झील सात मील से ज़्यादा ही लंबी होगी। बीच बीच में टापू की तरह ऊँची ज़मीन है और उन्हीं ज़मीन के टुकड़ों पर राज्य भर के पक्षी आकर इकट्ठे हो गए हैं। उनमें से आधे से ज़्यादा पक्षियों पर इसके पहले कभी मेरी नज़र नहीं पड़ी थी। मैं अवाक होकर पक्षियों को देख रहा था और धुरजटी बाबू हर पल कुछ बुड़बुड़ाते जाते थे और अपने हाथों को नचाते हुए आसपास से भुनगों को भगाने की चेष्टा कर रहे थे। भुनगा एक प्रकार का छोटा कीड़ा होता है। वे झुंड बनाकर आते हैं और सिर के चारों ओर चक्कर काटकर नाक मुँह पर बैठ जाते हैं। लेकिन वे इतने छोटे होते हैं कि उन्हें नजरअंदाज भी किया जा सकता है। मगर धुरजटी बाबू बार बार ऊब रहे थे। इस तरह धीरज खोने से काम कैसे चलेगा? साढ़े आठ बजे खाना पीना खत्म कर सामने के बरामदे में बैठे हम चांदनी रात की शोभा देख रहे थे। मैंने धुरजटी बाबू से कहा, वह जिस साधु बाबा के बारे में कह रहा था, उन्हें देखने जाइएगा? धुरजटी बाबू ने अपनी सिगरेट को एक यूकलिप्टस पेड़ के तने की ओर फेंकते हुए कहा, नाग पालतू नहीं होता है।
हो भी नहीं सकता। सांप के बारे में मैं काफ़ी जानकारी रखता हूँ। बचपन में मैं जलपाईगुड़ी में रहता था और अपने हाथों से ढेरों सांप मार चुका हूँ। नाग विभत्स और नंबरी शैतान सांप होता है। उसे पालतू बनाना असंभव है। इसलिए साधु बाबा के बारे में जो खबर मिली है, उसमें कहाँ तक सच्चाई है, इस पर मुझे शक हो रहा है। मैंने कहा, कल तीसरे पहर कोई प्रोग्राम है भी नहीं। सुबह बायान का किला देख लेने के बाद हम फ्री हो जाते हैं। आप में क्या साधु सन्यासियों के प्रति भक्ति है? इस सवाल के पीछे एक गहरा व्यंग्य है। यह बात मेरी समझ में आ गई, लेकिन मैंने उसका उत्तर सहज ही ढंग से दिया। इसमें भक्ति की बात कहाँ आती है? क्योंकि अभी तक मुझे साधु संसर्ग का सुयोग नहीं मिला है। हाँ, कौतूहल ज़रूर है। किसी जमाने में मुझमें भक्ति थी, लेकिन एक बार अनुभव हुआ तो फिर धुरजटी बाबू को जो अनुभव हुआ था उसका वृतांत दे रहा हूँ। वे ब्लड प्रेशर के मरीज़ हैं। दस वर्ष पहले अपने ताऊ जी की बात में आकर उन्होंने एक साधु बाबा के द्वारा दी गई औषधि खा ली थी और उसके फलस्वरूप उन्हें सात दिन तक भयंकर पेट दर्द का सामना करना पड़ा था और रक्त का दबाव भी बढ़ गया था। उसी दिन से धूर्जटी बाबू ने यह धारणा बना ली है कि हिंदुस्तान के सौ में नब्बे साधु पाखंडी और धूर्त हैं। उनका सन्यासियों के प्रति विद्वेष भाव मुझे बड़ा ही दिलचस्प जैसा लग रहा था, इसलिए उनको भड़काने के ख्याल से मैंने कहा, आप या हम पालतू नहीं हो सकते, मगर मैंने सुना है कि हिमालय में साधु और शेर एक ही गुफा में वास करते हैं। सुना ही है ना, देखा तो नहीं? मुझे स्वीकारना पड़ा कि मैंने देखा नहीं है, दिखेगा ही नहीं। हम लोगों का हिंदुस्तान किस्सा कहानी गढ़ने वाला देश है। सुनिएगा बहुत कुछ, मगर आँखों से देखना चाहिएगा तो कुछ भी नहीं दिखाई देगा। रामायण महाभारत को ही लीजिए ना। लोग कहते हैं कि वे इतिहास है, मगर असल में अजीब अजीब कहानियों के डिपो हैं। रावण के दस सिर हैं, हनुमान पूंछ में आग लेकर लंका दहन कर रहा है। भीम की भूख, घटोत्कच, हिडिंबा, पुष्पक, कुंभकर्ण, इन सबों से बढ़कर नॉनसेंस और क्या हो सकता है।
और अगर साधु सन्यासियों के पाखंड की बात लें तो उसकी शुरुआत पुराणों से ही हुई है। लेकिन सारे देश के शिक्षित और अशिक्षित आदमी इतने दिनों से इसी पर विश्वास करते आ रहे हैं। बायान का किला देख लेने के बाद हम रेस्ट हाउस में लौट आए और खाना खाकर आराम करने लगे। फिर चार बजे इमली बाबा के डेरे पर पहुँचे। इस बार धुरजटी बाबू ने कोई आपत्ति नहीं की। हो सकता है बाबा के बारे में उनमें भी तनिक कौतूहल जग पड़ा हो। जंगल के बीच एक साफ़ सुथरी और खुली जगह में एक विशाल इमली के पेड़ के नीचे बाबा की कुटिया है। पेड़ के नाम से ही बाबा का नाम इमली बाबा पड़ गया है और यह नाम स्थानीय लोगों ने ही दे रखा है। बाबा का असली नाम किसी को भी नहीं मालूम है। खजूर के पत्ते की कुटिया में अपने एकमात्र शिष्य के साथ बाबा भालू की खाल पर बैठे हैं। शिष्य कम उम्र का है। बाबा की उम्र का पता लगाना मुश्किल है। सूर्यास्त होने में अभी एक आध घंटे की देर है, लेकिन इमली के पत्तों की घनी छांव के कारण उसी वक्त यहाँ अंधेरा फैल चुका है। कुटिया के सामने धूनी जल रही है। बाबा के हाथ में गांजे की चिलम है। धूनी के प्रकाश में दिखाई पड़ा कि कुटिया के पास ही एक रस्सी टंगी हुई है, जिस पर अंगोछा और कोपीन के अलावा सांप की दसे केचुले लटकी हुई हैं। हमें देखकर बाबा चिलम की फांक से मुस्कुरा दिए। धुरजटी बाबू ने फुसफुसा कर कहा, बेकार की बातें ना कर, असली प्रसंग की ही चर्चा कीजिए। पूछिए कि दूध किस वक्त पिलाया जाता है। आप बालकिशन से मिलना चाहते हैं? मुझे आश्चर्य हुआ कि इमली बाबा ने हमारे मन की बात कैसे जान ली। नाग का नाम बालकिशन है। यह बात जीप का ड्राइवर दीनदयाल कुछ देर पहले ही हमें बता चुका है। इमली बाबा से बताना पड़ा कि उनके सांप के बारे में हम सुन चुके हैं और पालतू सांप को दूध पीते हुए देखना चाहते हैं। हमें यह सौभाग्य प्राप्त हो सकेगा। इमली बाबा ने खेत की मुद्रा में सिर हिलाया और बताया, बालकिशन हर रोज सूर्यास्त के समय बाबा की पुकार सुनकर गड्ढे से निकलकर कुटिया में आता है और दूध पीकर चला जाता है। दो दिन पहले तक वह यहाँ आ चुका है, मगर कल से उसकी तबीयत ठीक नहीं है। आज चूँकि पूर्णिमा है, इसलिए आज भी वह नहीं आएगा, कल से आना शुरू करेगा।
सांप की तबीयत खराब होती है, यह बात मेरे लिए नई थी, लेकिन पालतू होने के कारण ऐसा हो भी सकता है। गाय, घोड़ा, कुत्ते इत्यादि के लिए अस्पताल है ही। बाबा के शिष्य ने एक और सूचना दी। एक तो उसकी तबीयत खराब थी, उस पर उसके गड्ढे में कुछ माटे घुस गए थे और उसे परेशान कर मारा था। बाबा के अभिशाप से वे माटे पंचत्व प्राप्त कर चुके हैं। यह बात सुनकर धुरजटी बाबू ने तिरछी निगाहों से मेरी ओर देखा। मैं इमली बाबा की ओर देख रहा था। उनके चेहरे में यूँ कोई खासियत नहीं है। एक मामूली सी झब्बा पहने हैं। सिर पर जटा है, परंतु वैसी नहीं कि कोई प्रभाव छोड़ सके। कानों में लोहे का कुंडल, गले में चार एक छोटी बड़ी मालाएँ, दाहिने हाथ की कोहनी के ऊपर ताबीज और साधुओं से इनमें कोई अंतर नहीं दिखता है। फिर भी शाम की ढलती रोशनी में धूनी के पीछे बैठे उस व्यक्ति के चेहरे पर से मेरी आँखें दूसरी ओर जाना ही नहीं चाहती थीं। हमें खड़े देखकर शिष्य दो चटाइयाँ ले आया और बाबा से दस एक हाथ की दूरी पर उन्हें बिछा दिया। लेकिन बाबा का नाक दिखेगा ही नहीं तो बैठने से लाभ ही क्या? लौटने में ज़्यादा देर करने से रात हो जाएगी। गाड़ी तो है, मगर रास्ता जंगल के भीतर से होकर जाता है और आसपास जंगली जानवरों की कमी नहीं। हिरनों के झुंड पर हर दिन नज़र पड़ जाती है। अतः हम वहाँ बैठे नहीं। बाबा को जब हमने नमस्कार किया तो चिलम को बिना हटाए, आँखों को मूंद कर और माथे को झुकाकर उन्होंने हमें प्रति नमस्कार जताया। हम दोनों सौ एक गज की दूरी पर खड़ी जीप की ओर रवाना हो गए। कुछ देर तक पेड़ों पर बैठे हुए पक्षियों का कलरव हमारे कानों में आता रहा। उसके बाद सन्नाटा रेंगने लगा। कुटिया से निकलने के बाद जब कुछ कदम आगे बढ़ गए तो अचानक धुरजटी बाबू ने कहा, सांप हम नहीं देख सकते, मगर उसका गड्ढा एक बार देख लेने में हर्ज ही क्या है? मैंने कहा, इसके लिए इमली बाबा के पास जाने की कोई ज़रूरत नहीं। हम लोगों का ड्राइवर दीनदयाल बता ही चुका है कि उसे गड्ढे का पता है।
आप ठीक ही कह रहे हैं। गाड़ी से दीनदयाल को अपने साथ लेकर हम लौट आए। अब की बार कुटिया की ओर न जाकर हम एक बादाम के पेड़ की बगल से होते हुए एक पगडंडी से थोड़ी दूर आगे बढ़े। सामने ही कांटों की एक झाड़ी थी। आसपास पत्थर के टुकड़ों को देखकर लगा कि किसी जमाने में यहाँ कोई इमारत रही होगी। दीनदयाल ने बताया, झाड़ी के पीछे ही सांप का गड्ढा है। ऐसे देखा जाए तो कुछ भी पता नहीं चल सकता, क्योंकि रोशनी और भी फीकी हो गई है। धुरजटी बाबू ने अपनी जेब से एक छोटा सा टॉर्च निकाला और झाड़ी पर रोशनी डाली। झाड़ी के पीछे का गड्ढा दिखाई पड़ने लगा। खैर, गड्ढा तो सचमुच ही है, मगर सांप? वह क्या अस्वस्थ अवस्था में हमारे कौतूहल के निवारण के लिए बाहर निकलेगा? सच कहूँ, साधु बाबा के हाथ से नाक को दूध पीते हुए देखने की इच्छा रहने पर भी गड्ढे के सामने खड़े होकर सांप को देखने की मुझमें इच्छा नहीं थी, मगर धुरजटी बाबू के मन में मुझसे कहीं अधिक कौतूहल था। रोशनी से जब काम नहीं निकला तो ज़मीन से ढेले चुन चुन कर उन्होंने झाड़ी पर फेंकना शुरू कर दिया। मुझे उनकी यह ज्यादती अच्छी नहीं लगी। मैंने कहा, क्या हुआ साहब? देख रहा हूँ आप पर जिद सवार हो गई है। आपको तो यकीन ही नहीं हो रहा था कि सांप है। अब की उन्होंने एक बड़ा सा ढेला हाथ में उठा लिया और बोले, मुझे अब भी यकीन नहीं हो रहा। इस ढेले से भी अगर कुछ नतीजा ना निकला तो समझूँगा कि बाबा जी के बारे में झूठ मूठ का प्रचार किया गया है। ढेला ज़ोर से आवाज़ करता हुआ झाड़ी पर गिरा और उसने कांटों और पत्तों को तहस नहस कर दिया। धुरजटी बाबू गड्ढे पर अब भी रोशनी डाले हुए थे। कुछ लम्हों तक चुप्पी छाई रही। सिर्फ़ जंगल के अंदर कहीं से झींगुर की आवाज़ आ रही थी। अब की उस आवाज़ के साथ एक और आवाज़ सुनाई दी। एक फीकी, बेसुरी सिसकारी जैसी आवाज़। उसके बाद पत्तों की खड़खड़ाहट शुरू हुई और फिर टॉर्च की रोशनी में किसी चीज़ का काला और चिकना जैसा हिस्सा दिखाई पड़ा। यह चीज़ हिल डुल रही है, जीवित है और धीरे धीरे गड्ढे के बाहर निकल रही है। अब की झाड़ी के पत्ते हिल उठे और दूसरे ही क्षण उसके अंतराल से सांप का माथा बाहर निकल आया।
टॉर्च की रोशनी में नाग की जलती हुई आँखें दिखाई पड़ी। उसके बाद उसकी दो भागों में विभक्त जीभ, जो बार बार मुँह से बाहर निकलकर लपलपाने लगती थी और फिर अंदर चली जाती थी। दीनदयाल कुछ देर पहले से ही लौटने का तकाजा कर रहा था। अब की उसने भर्राई और अनुनयपूर्ण आवाज़ में कहा, छोड़ दीजिए बाबू, अब तो देख चुके, वापस चलिए। शायद टॉर्च के कारण ही बालकिशन अब भी अपना सिर निकालकर हमारी ओर घूर रहा है और बीच बीच में जीभ बाहर निकाल रहा है। मैं ढेरों सांप देख चुका हूँ, मगर इतने नज़दीक से इस किस्म के नाग को नहीं देखा था। नाग आक्रमण करने की चेष्टा न कर इस तरह हमारी ओर घूर क्यों रहा है? ऐसा तो कभी नहीं देखा था। अचानक टॉर्च की रोशनी कांपती हुई वहाँ से अलग हट गई। उसके बाद जो कांड हुआ, उसके लिए मैं कतई तैयार नहीं था। धुरजटी बाबू ने अचानक पत्थर का एक टुकड़ा उठाकर बालकिशन पर जोरों से फेंक दिया। उसके बाद एक एक कर और दो पत्थर फेंके। एक भयंकर आशंका से घबराकर मैंने कहा, आपने यह क्या किया धुरजटी बाबू? दीनदयाल हक्का बक्का सा झाड़ी की ओर ताक रहा है। धुरजटी बाबू के हाथ से टॉर्च लेकर अब की मैंने ही गड्ढे की ओर रोशनी डाली। बाल किशन के निढाल पड़े शरीर का थोड़ा सा हिस्सा दिख रहा है। झाड़ी के पत्तों पर सांप के माथे से छिटका हुआ थोड़ा सा खून लगा हुआ है। इस बीच कब इमली बाबा और उनके शिष्य हमारे पीछे आकर खड़े हो गए थे, इसका मुझे पता ही नहीं चला। पहले धुरजटी बाबू ही पीछे की तरफ़ मुड़े, उसके बाद मैंने भी मुड़कर देखा। बाबा हाथ में एक लाठी थामे हमसे करीब दस कदम की दूरी पर एक बौने खजूर के पेड़ के पास खड़े हैं और धुरजटी बाबू की ओर एक टक ताक रहे हैं। बाबा इतने लंबे हैं, इसका अनुमान उस समय नहीं लग सका था जब वे बैठे हुए थे। उनकी दृष्टि का वर्णन करना मेरी सामर्थ्य के परे है। इतना ही कह सकता हूँ कि विस्मय, क्रोध और विद्वेष से मिली जुली ऐसी दृष्टि मैंने कभी किसी की नहीं देखी थी। बाबा का दाहिना हाथ सामने की तरफ़ उठ गया। वह हाथ धुरजटी बाबू की ओर इंगित कर रहा है। हाथ की तर्जनी सामने की ओर आ गई और इससे इंगित और भी स्पष्ट हो गया। पहली बार मैंने देखा कि बाबा की हर उंगली का नख लगभग दो इंच लंबा है। बाबा को देखकर मुझे किसका स्मरण आ रहा है?
बचपन में देखा हुआ बीडन स्ट्रीट स्थित अपने मामा के घर की दीवार पर रवि वर्मा के द्वारा बनाए गए चित्र का ही मुझे स्मरण आ रहा है। दुर्वासा ऋषि शकुंतला को अभिशाप दे रहे हैं। ठीक उसी तरह से उनका हाथ उठा हुआ है। आँखों की दृष्टि भी वैसी ही है। मगर इमली बाबा ने अभिशाप नहीं दिया। अपनी गंभीर और दबी आवाज़ में उन्होंने हिंदी में जो कुछ कहा, उसका अर्थ यही है। एक बालकिशन चला गया तो इससे हर्ज ही क्या है? एक दूसरा आ जाएगा। बालकिशन की मृत्यु नहीं हो सकती, वह अमर है। धुरजटी बाबू धूल से सने अपने हाथों को पोंछकर मेरी तरफ़ मुड़े और बोले, चलिए। बाबा के शिष्य ने वहाँ आकर गड्ढे के मुँह से नाग की लाश को बाहर निकाला। शायद उसकी अंत्येष्टि करने के ख्याल से। सांप की लंबाई देखकर मेरे मुँह से एक विस्मय सूचक शब्द अपने आप निकल आया। नाग इतना लंबा हो सकता है, ऐसी मेरी धारणा नहीं थी। इमली बाबा धीरे धीरे अपनी कुटिया की ओर चले गए। हम तीनों जीप पर बैठ गए। रेस्ट हाउस वापस आते समय धुरजटी बाबू को गुमसुम पाकर मैं उनसे बिना कुछ कहे न रह सका। सांप जबकि उनका पालतू था और उसने आपकी कोई हानि नहीं की थी तो आपने उसे मारा ही क्यों? मैंने कहा। मेरा ख्याल था कि वे सांप और साधुओं के बारे में कुछ कड़वी बातें कहकर अपने काले कारनामे के समर्थन की कोशिश करेंगे, मगर उन्होंने यह सब नहीं किया, बल्कि उल्टे ही मुझसे एक अवान्तर प्रश्न पूछ बैठे। खगम कौन था साहब? खगम, नाम तो परिचित जैसा लगता है, मगर याद नहीं आ रहा कि इसके बारे में कहाँ मैंने पढ़ा या सुना है। धुरजटी बाबू ने दो बार और खगम शब्द का उच्चारण किया और आखिर में चुप हो गए। जब हम रेस्ट हाउस पहुँचे तो छह बज चुके थे। इमली बाबा का चेहरा बीच बीच में याद आ रहा है। धुरजटी बाबू की ओर आँख तरेरे, हाथ उठाए, दुर्वासा की तरह खड़े हैं। पता नहीं क्यों धुरजटी बाबू मतिभ्रम के शिकार हो गए। तब हाँ मेरा मन कह रहा था कि हम घटना का अंत देख आए हैं। अतः उस पर सोचने से अब कोई लाभ नहीं है। बाबा खुद ही कह चुके हैं कि बालकिशन की मृत्यु नहीं हुई है। भरतपुर के जंगल में क्या दूसरा नाग नहीं होगा? कल ही बाबा के चेले एक दूसरे नाग को पकड़ कर ले आएँगे।
डिनर के लिए लक्ष्मण ने मुर्गे की करी बनाई थी, उसके साथ पूड़ी और उड़द की दाल। दिन भर घूमते रहने से आदमी की भूख बहुत तेज हो जाती है। कलकत्ते में रात में जितना खाता हूँ, उसका यहाँ दुगना खा लेता हूँ। कदनाटा होने से क्या होगा? धुरजटी बाबू के भोजन की मात्रा भी खासी अच्छी है। लेकिन आज ऐसा लगा जैसे उन्हें भूख है ही नहीं। मैंने जब उनकी तबीयत के बारे में पूछताछ की तो उन्होंने कुछ भी उत्तर न दिया। मैंने कहा, आपको क्या बालकिशन के लिए दुख हो रहा है? धुरजटी बाबू ने जवाब तो दिया ज़रूर, मगर उसे मेरे सवाल का जवाब नहीं कहा जा सकता। पेट्रोमैक्स की ओर घूरते हुए अपनी आवाज़ को अत्यंत धीमी और मुलायम बनाकर कहा, सांप फिस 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 कर रहा था, फिस फिस कर रहा था। मैंने हंसकर कहा, फिस फिस या फोस फोस? आँखों को रोशनी की ओर से बिना हटाए उन्होंने सिर हिलाकर कहा, नहीं, फिस फिस, सांप की भाषा, सांप की सिसकारी, फिस फिस फिस। यह कहकर उन्होंने अपनी जीभ की फांक से सांप की सिसकारी जैसी आवाज़ बाहर निकाली। उसके बाद कविता लिखने की मुद्रा में सिर हिला हिलाकर कहा, सांप की भाषा, सांप की सिसकारी, फिस फिस फिस, बालकिशन का विषम विष, फिस फिस फिस। यह क्या चीज़ है? बकरी का दूध? अंतिम दो वाक्य अवश्य ही कविता के अंश न थे। यह उन्होंने एक मामूली तश्तरी में रखी पुडिंग के बारे में कहा था। लक्ष्मण ने बकरी नहीं, सिर्फ़ दूध शब्द ही सुना था। वह बोला, हाँ बाबू, दूध और अंडा है। दूध और अंडे से पुडिंग बनता है, यह बात कौन नहीं जानता। धुरजटी बाबू यूँ भी स्वभाव से मनमौजी और अधपगले हैं, मगर उनका आज का हाव भाव ज्यादती जैसा लग रहा था। इस बात को महसूस कर उन्होंने अपने आप को संभाल लिया और कहा।